हेलो दोस्तों, vertex classes में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के सेकंड पार्ट की। पिछले एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है 150 किलोग्राम का 25 परसेंट कितना है? तो 150 किलोग्राम का 25 परसेंट, तो 150 गुणे 25 परसेंट यानी 25 बटे सौ। पच्चीस का चार बार जाएगा डिवाइड, पच्चीस चौका सौ, यहाँ पे कितना हो जाएगा वन फिफ्टी बाई फोर, एक सौ पचास बटे चार। दो से डिवाइड कर लीजिए, दो से चौदह, दो पंचे दस, दो दूनाई चार, यानी कितना आ गया सेवेंटी फाइव बाई टू। दो से डिवाइड करने पर कितना आएगा, दो तीन छः, दो सते चौदह, एक पंद्रह, पॉइंट लगाएंगे, दो पंचे दस, यानी आंसर क्या आ गया सैंतीस दशमलव पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो दे रखा है, एक दुकानदार ने आठ सौ रुपये की साड़ी तीस परसेंट छूट देकर बेची, बताइए साड़ी कितने में बेची गई। क्वेश्चन में दे रखा है आठ सौ रुपये की साड़ी तीस परसेंट छूट देकर, यानी साड़ी कितने की है आठ सौ रुपये की, और छूट कितना है तीस परसेंट। तो तीस परसेंट इसका कितना होगा वो निकाल लेते हैं पहले। ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल आउट, ये ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल आउट, अस्सी, अस्सी इंटू थ्री मल्टीप्लाई करने पर क्या आ जाएगा आठ त्रिक चौबीस, यानी दो सौ चालीस रुपये। तो ये दो सौ चालीस रुपये क्या आएंगे, ये छूट आए हुए हैं, यानी छूट कितना रुपये की हो रही है दो सौ चालीस रुपये की। तो विक्रय मूल्य कितना हो गया, विक्रय मूल्य यानी कितने में बेची, कितने की खरीदी थी, आठ सौ रुपये की साड़ी थी और दो सौ चालीस रुपये का छूट दे दिया। सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा ज़ीरो, दस में से चार गए छः, सात में दो गए पाँच, यानी कितना आ गया पाँच सौ साठ रुपये। तो पाँच सौ साठ रुपये क्या हो गए, तीस परसेंट छूट देने के बाद साड़ी पाँच सौ साठ रुपये में बेची गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचहत्तर अंक की परीक्षा में मीनाक्षी ने साठ परसेंट अंक प्राप्त किए, मीनाक्षी ने कितने अंक प्राप्त किए? तो परीक्षा में मीनाक्षी ने कितने अंक थे पचहत्तर, उसका साठ परसेंट अंक प्राप्त किए यानी सिक्सटी परसेंट इसका निकाल देंगे, परसेंट हटेगा, ज़ीरो डबल नीचे आ जाएगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल आउट, फिर पाँच से डिवाइड करेंगे, पाँच एक कम पाँच, दो बचा, पचम पच्चीस, पाँच दूने दस, कितना आ जाएगा पंद्रह बटे दो। दो से डिवाइड करने पे क्या आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, यानी उसको कितने आंसर है, कितने अंक मिले सेवन पॉइंट फाइव, क्योंकि सिक्सटी परसेंट दे रखा है ना, तो सिक्सटी परसेंट किसका पचहत्तर का, तो सेवन पॉइंट फाइव उसको अंक मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यंजकों two x square four y square plus six minus x square minus five y square minus eight तथा minus three x square minus two y square plus four को जोड़िए। जोड़ने का क्या करते हैं, जो वेरिएबल होते हैं यानी अचर जो होते हैं एक्स वाई जेड, एक दूसरे के नीचे पहले सेट कर देते हैं, उसके बाद हम ऐड कर देते हैं, क्योंकि वेरिएबल वेरिएबल में ही ऐड होगा और कांस्टेंट जो होता है वो कांस्टेंट में ही ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा। तो पहला जो इक्वेशन दे रखा है उसको लिखते हैं two x square plus four y square plus six. दूसरा इक्वेशन क्या दे रखा है, माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखिए एक्स स्क्वायर के नीचे ही एक्स स्क्वायर रखेंगे, minus five y square minus eight minus three x square minus two y square plus four. तीनों इक्वेशन को मैंने लिख लिया है। तीनों को अब ऐड करेंगे, जो ऐड होता है उसको ऐड कर देंगे, जो सब्ट्रैक्ट होता है उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। दो माइनस दे रखा है, minus three x square minus x square, ये दोनों ऐड होंगे, माइनस फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब माइनस फोर एक्स स्क्वायर में प्लस टू स्क्वायर जोड़ेंगे तो माइनस और प्लस है, सब्ट्रैक्ट होकर क्या आ जाएगा, माइनस टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा। यानी यहाँ क्या आएगा, माइनस टू एक्स स्क्वायर। यहाँ फोर वाई स्क्वायर प्लस में, माइनस में कितना दे रखा है, five y square minus two y square, यानी दोनों जुड़ करके क्या हो जाएगा, माइनस सेवन वाई स्क्वायर। ऊपर कितना दे रखा है प्लस में, फोर वाई स्क्वायर, तो क्या होगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, माइनस ज़्यादा है, माइनस में से फोर चला जाएगा, सेवन में से फोर, तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ पे माइनस थ्री वाई स्क्वायर। इसमें क्या है, प्लस प्लस ऐड कर लो, सिक्स और फोर टेन हो जाएगा, माइनस एट सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा, प्लस टू, यानी जोड़ने पे ये इक्वेशन हमारी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यंजक four x square plus seven x plus fifteen में से minus three x square plus three x plus seven को घटाइए। सब्ट्रैक्ट करने भी वही करते हैं जैसे एडिशन में करते हैं। वेरिएबल जो हमारा एक्स वाई दे रखा है एक्स के टर्म में या वाई के टर्म में, यहाँ पे तो वाई दिया नहीं है, सिर्फ एक्स के टर्म में, एक दूसरे के ऊपर उसको अच्छे से सेट कर लेते हैं। Four x square plus seven x plus fifteen minus three x square plus three x plus seven, दोनों क्वेश्चन को मैंने लिख लिया है। अब इसमें कह रहा है घटाइए, तो घटाने पे क्या होता है, जो भी साइन होता है वो चेंज हो जाता है, यानी माइनस यहाँ है तो ये प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, और ये प्लस है तो ये भी माइनस हो जाएगा। अब प्लस फोर एक्स स्क्वायर में प्लस थ्री एक्स स्क्वायर जुड़ेगा तो ये सेवन एक्स स्क्वायर आ जाएगा जो कि प्लस में होगा। प्लस सेवन एक्स में से माइनस थ्री एक्स जाएगा तो प्लस फोर एक्स हो जाएगा, प्लस फिफ्टीन में से माइनस सेवन जाएगा प्लस एट आ जाएगा, यानी ये है हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छः मीटर लंबी तथा तीन मीटर चौड़ी आयताकार क्यारी का परिमाप ज्ञात कीजिए। आयताकार पहले हम बना लेते हैं आयताकार।
आयताकार का परिमाप क्या होता है? ये लंबाई होती है और ये चौड़ाई, इसे बी से डिनोट करते हैं, इसे एल से डिनोट करते हैं। तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि आयताकार का परिमाप क्या होता है। आयताकार का परिमाप क्या होता है? दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी दो गुणे एल प्लस बी। इसमें क्या दे रखा है? लंबाई कितनी दे रखी है? छः मीटर लंबी, लंबाई छः मीटर दे रखी है, चौड़ाई तीन मीटर दे रखी है। वैल्यू पुट कर देंगे, टू इंटू एल की वैल्यू कितना है? छः मीटर प्लस चौड़ाई तीन मीटर, छः तीन नौ हो जाएगा और दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? एट्टीन। एट्टीन क्या हो गया? मीटर, मीटर है तो मीटर गुणे मीटर यानी मीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा परिमाप। मीटर स्क्वायर नहीं आएगा, यहाँ मीटर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी त्रिभुज ए बी सी के आधार की लंबाई आठ सेंटीमीटर तथा ऊंचाई तीन सेंटीमीटर हो तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या दे रखा है? आधार की लंबाई आठ सेंटीमीटर दे रखी है, ये दे रखा आधार त्रिभुज का, और ऊंचाई तीन सेंटीमीटर यानी ऊंचाई ये है H equal to three centimetre. Formula क्या होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल का? त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई, यही होता है फार्मूला। एक बटे दो गुणे बेस इंटू हाइट। तो बेस दे रखा आठ सेंटीमीटर और हाइट दे रखी है तीन सेंटीमीटर। टू से डिवाइड कर देंगे, टू फोर जा एट और चार गुणे तीन यानी कितना बारह। ये सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा क्योंकि सेंटीमीटर में वैल्यू दे रखा है तो एरिया सेंटीमीटर में स्क्वायर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, समबाहु त्रिभुज की एक भुजा ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप छः सेंटीमीटर है। समबाहु त्रिभुज, तो समबाहु त्रिभुज की क्या होती है? तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। अगर एक भुजा ए है तो बाकी भुजाएं भी वही होंगी, ए ए होगी। तो इसमें क्या दे रखा है? परिमाप दे रखा है। तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप क्या होता है? समबाहु त्रिभुज का परिमाप सिर्फ समबाहु का नहीं, सारे त्रिभुज का परिमाप जो होता है तीनों भुजाओं का योग होता है। तो तीनों भुजाएं यहाँ पे क्या है? सेम है क्योंकि समबाहु त्रिभुज है। तो A plus A plus A यानी थ्री ए होना चाहिए था, और परिमाप दे रखा छः सेंटीमीटर यानी इसी की वैल्यू छः सेंटीमीटर दे रखी है। यहाँ से हम क्या करेंगे, इस भुजा को निकाल लेंगे तो छः बटे तीन डिवाइड करने में क्या आ जाएगा? दो सेंटीमीटर। यानी भुजा क्या पता चल गई हमें? दो सेंटीमीटर। क्वेश्चन में यही पूछा था कि भुजा ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप छः सेंटीमीटर दे रखा है, तो आंसर दो सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 240 लीटर का 10 परसेंट कितना होगा? 240, किसी भी संख्या का अगर 10 परसेंट निकालना है तो क्या करेंगे? 100 से डिवाइड करते हैं, जब परसेंट निकालते हैं तो 240 का 10 परसेंट यानी दस बटे सौ, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, इस ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, क्या आ जाएगा? 24 लीटर। 10 परसेंट कितना होगा? 24 लीटर, यानी ये आंसर आ जाएगा हमारा। Next question, x plus y plus z minus x minus y plus z का मान ज्ञात कीजिए। मैंने अभी पहले बताया था सब्ट्रैक्ट है ये, साइन क्या करना है? घटाना है ये। घटाने में क्या करते हैं, पहले एक्स क्वेश्चन को लिख लेते हैं, x plus y plus z, अगले क्वेश्चन को भी लिख लो, x minus y plus z. घटाने में क्या करते हैं, साइन चेंज हो जाता है, यहाँ प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा। अब x plus और x minus ये कट गया, जीरो हो जाएगा, y plus y plus यानी टू वाई हो जाएगा, यहाँ प्लस जेड है माइनस जेड ये भी कट के जीरो हो जाएगा, तो क्या आंसर आ जाएगा? Two Y. Next video में और आप भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। पिछले वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप उस वीडियो को देखें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.